चलिए आप लोग मैं विवेक सेना विनर्स के यूटीब चैनल पर आपका स्वागत करता हूं और आए आज हम अगस्त मन्त के सारे रिवीजन राफिटाइट करने वाले हैं तो फटा पट जली से आजाई है या थूड़ी सी लेट चल रही है तो डोट वरी शाम तक सभी के अड्मिट कार्ड आजाएंगे जिन लोग के आठ तारिक को एक्जाम है तो उनके लिए वैस्ट ऑफ लग मिनी तरफ से बहुत और अच्छे से पेपर करना बिटा कोई डाउट है तो मुझे बिल्कुल बताना और अभी भी आपके पास समय है आठ दिन दस दिन का लगबक आपके पास समय है तो प्लीज मैनत करते रहिए यह आठ दस दिन एतनी मैनत कर लीजिए कि आपका सेलेक्शन हंडिट परसेंट ह हो जाएगा तो पड़ा पड़ा आजाएए गुड़ बानिंग कैसे हैं आप लोग जिनका भी एड्मिट काड ओपन नहीं हो रहा है तो फ्लीज थोड़ा सा वेट कर लें शाम तक सभी के ओपन हो जाएंगे तो अभी थोड़ा सा क्या सर्वार डाउन हो जाता है डोन वरी सबके अड्मिट काड आ गए हैं तो फाइनली एक्जाम होने वाला है जो लोग अफवाएं उडा रहे थे तो हमने पहले ही बोल दिया था कि इस प्रकार की अफवाव पर विस्वास ना करें एक्जाम डेफिनिटली आपका होगा तो गुड़ मानिंग चले पड़ा पड़ और लाइक और सब्काइब कर दे और जो लोग अभी तक ऑनलाइन नहीं आ है तो फ्रीज सबसे पहले सेक्शन को लाइक कर दे और शेयर कर दे और आजी क्लास हम स्टार्ट करने जा रहे हैं हर एक्जाम कुछ-कुछ डेटों पर अपका अलग अलग भी है तो जिन जिनका ए एक्जाम में उनको ज्यादा समय मिल गया है तो फ्रीज तयारी कर लें पटाक से पर जिन लोगों का आठ तारीक को यह एक्जाम है वह बिटा बिल्कुल लगन और मैने से पढ़ाई करना स्टार्ट कर दें तो कि आठ दिन या दस दिन ही आपके पास है तो मिल्कुल आठ द है वह आपका अगस्त मंत का रैपिट फायर चीक है तो यह रैपिट बायर एक चीज और बता दू बच्चों ध्यान से सुन लीजी मेरी बात को कई बच्चों का संता है कि कोशन की डिटेल नहीं पढ़ा रहे हैं सर तो बिटा यह रैपिट फायर है इसमें हम सिर्फ रिवी पूरी पीडिएफ कहा मिलेगी तो देख लीजिए एक बार आप पी टेलिग्राम चेनल पर मिल जाएगी तो इसे जॉइन कर लीजिए आपको पूरी पीडिएफ मापर मिलेगी चले फटा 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 आजाईए जिनके भी अड्मिट काड ऊपन नहीं हो रहे है जो बता र देख लीजिए सफलता एक कड़वा सच है उब्सपलत्र वहां करीब होते है आप मंजिल के बहुत करीवो और मंजिल के बहुत करीब हो कोआप मंजिल के बहुत मिलेगी बस बेटा अपने कदमों को पीछे मत करना हम आपके साथ है विनर इंस्टिटूट आपके साथ है ये पूरी टीम आपके साथ है बेटा अपने कदमों को पीछे मत करना कभी जिंदगी में हार मत मानना हमेशा लड़ते रहना हमेशा लड़ते रहना और हमेशा लड़ते रहना आप हमेशा कहीं न कहीं किसी सफलता पर हाँ ज़रूर कहीं न कहीं आप पोस्टिंग लेकर जाएंगे तो सफलता एक ऐसा कड़वा सच है तो बहुत से व्यक्तियों को अक्सर तभी हार मान लेते हैं जब वो मंजिल के करीब होते हैं तो आप अब मंजल के बहुत करीब हैं जहां रखना तो यह question आपके सामने अगला रफिट पायर पहला यह रहा तो फटाफट चली से मुझे बता दीजिए the most incredible olympic story question देख लीजिए फटाफट से तो question आपके सामने एक book है ठीके चले तो the most incredible olympic story नामत पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है the most incredible olympic story book किसके द्वारा लिखी गई है तो आपको यहां पर writer का नाम बताना है तो फटाफट जली से मुझे comment कर दीजिए बिटा अभी तक जो लोग like नहीं आए हैं तो please सबसे पहले session को like और share कर दें उसके बाद start करेंगे class चलिए बड़ा पर जल्दी से आ जाएए और इसका answer मुझे comment करके बता दीजिए पहले का answer the most incredible olympic देखो olympic story के बारे बात हो रही है तो यहां पर पूरी जो journey olympic की होती है उसके बारे में बताया गया है तो answer मुझे comment करके बता दीजिए तो काफी लोग के answer आना start हो गए है very good बिल्कुल लूसियानो वारनेक इसा राइट आंसर यह बिल्कुल सही है काफी लोगों ने answer सही दिया है बिटा यह अगर्स्त मन का current affairs से starting में बता दिया है अगर्स्त मन का हम एक-एक महीने के rapid fire ले रहे हैं उसमें से most important question ले रहे हैं जो आपके exam point of view से बहुत important होंगे तो chances यहां से बहुत अच्छे-च्छे question है तो हम एक-एक महीना पूरा revision कर रहे है तो आज हमारा अगस्त मन्त है ठीक है चले तो बिल्कुल रूसियानो वार्मिक आपका answer बिल्कुल सही है और यह कहां से belong करते हैं तो यह आपको याद रखना है यह अर्जे question देख लीजिए यह आपके कहां से belong करते हैं यह अर्जेंटीना के रहने वाले हैं कहां के रहने वाले हैं अर्जेंटीना से belong करते हैं तो राइटर किया जो राइटर होते हैं उनकी country का नाम भी आपको याद रखना है अर्जेंटीना इस करणसी है पैसो ज्यान रखना बहुत fast बोलते हैं बहुत जल्दी जल्दी पढ़ातें तो यह rapid fire है इसमें जल्दी ही करना पड़ेगा आपको कोगी revision नहीं हो पाएगा फिर है ना बहुत slow speed लेकर चलेंगे तो आप कैसे करेंगे question को एक्जाम भी बहुत फास करना बेटा कोशन शूटना जाए आपके चले तो आगे चलिए नेक्स कोशन के तरफ आपके सामने यह रहा अब तक भारत में कितने बाग अभ्याराणों को है ना इसको बोलते हैं CATA की मानिता प्राप्त हुई है कि भारत में कितने अभ्याराणों को यानि नैशनल पार्कों को अभी तक CATS वाली जो मानिता होती है वो कितने अभ्याराणों को दी गई है देख लो ग्लोवर कंजलेशन के अकॉर्डिंग यहाँ पर कितने अभ्याराणों को CATS देख लीजिए यह कई वार एक्जाम में पूशा भी जाता है ठीके चलिए तो फटापट मुझे जल्दी से आंसर कर दीजिए और इसमें मद् प्रदेश के कितने हैं तो वह भी नाम मुझे कमेंट करके बता दीजिए फटाफट से जिनका डाउनलोड हो गया है उनके लिए वैस्ट आफ लक्ट आठ तारिक वाले मुस्ली डाउनलोड हो गए है बाकि जो लेट है उनके थोड़े से आगे पीछे हो रहे है तो चिंता म और मद्र प्रदेश में तीन सत्पुड़ा पहला है सत्पुड़ा देख लो पहला है सत्पुड़ा नैशनल पार्क दूसरा है कहाना और तीसरा है आपका पन्ना घ्यान से देख लीजिए पन्ना नाशनल पार्क घ्यान से देख लीजिए पन्ना नैशनल पार्क है आपका तो ये तीन मद्रदेश के हैं जिनको अभी हाली में तीनों को अभी हाली में गलोवर कंजर्वेसिप का नेशल पार्क जो है इंडिया के मद्रदेश के जो है इन तीनों को रखा गया है तो MP वाले थोड़े फोकस करना को कि मद्रप्रदेश का एक्जाम है तो मद्रप्रदेश में 3 को मिला है तो ये एक्जाम में आने के चांसे ज़्यादा होंगे तो देख लीजिए फटाबर मद्रप्रदेश में पूर टोटल देखा जाए तो बहुत सारे हैं टोटल 14 लोगों को दिया गया है बट यहाँ पर कोश्चन आपसे 14 नहीं पूछ रहा है वो पूछ रहा है मद्रप्रदेश में कितने 3 हैं तो वो भी आपको याद रखना है या पर नेक्स कोश्चन आपके सामने ये रहा चले नेक्स कोश्चन फटाफट जल्दी से मुझे इसका अंसर कमेंट कर दीजिए वर्ष 2021 के लिए महराश्ट भूशन पुरुसकार किस भारतिये व्यक्तिव को प्रदान किया गया है तो महराश्ट गबर्मेंट के द्वारा या उपन नहीं हो रहा है वो चिंता ना करें सर्वर ठोड़ा डाउन है मैंने बता दिया है सर्वर ठोड़ा डाउन है आप बिल्कु चिंता ना करें चले जो लोग अभी तक लाइफ नहीं आ है तो बेटा प्ली सेशन को लाइक और शेयर कर दें चले बटावर जल्दी से कोश ब्रसकार किसे दिया है क्मेंट कर दीजिए विल्कुल का कर लोग के आठीक आशन आ गए है आशा भोष दिया गया है में तो आशा भोष लेज है आप लोगों का löगा चलिक और बता दूसा यहांश Rach لا ऑई को सत्न हजार में इन्हे आदा सहाफ फाल के पुरुसकार दिया गया है कौन सा पुरुसकार दादा सहाब फाल के पुरुसकार दिया गया है और इन्हें दादा सहाब फाल के पुरुसकार के साथ संद 2008 में देख लो एक बार संद 2008 में इन्हें विभूशन पद्म विभूशन अवाड भी दिया गया है पद्म गया है तो सब्सक्राइब दादा साथ पॉलके पुरुषकार और 2008 में आपका पद्म भीभुषण से भी सम्मानित किया गया है और 2021 का इन्हें महराष्ट भुषण पुरुषकार से सम्मानित किया गया है चलिए तो नेक्स कोश्चन की तरह बढ़ते हैं नेक्स कोश्चन आपके सामने ये रहा चले नेक्स कोश्चन देखते हैं हाली में प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी द्वारा शुरू किये गए नए डिजिटल भुक्तान समाधान का क्या नाम है नेक्स कोश्चन आपके सामने ये रहा कि अभी हाली में नरेंद्र मोधी जो नरेंद मोदी जो बात के आपके प्रधार मंत्री है उनके दौरा एक नया डिजिटल वुक्तान समाधान स्टार्ट किया गया है तो उसका नाम क्या है तो आंसर मुझे फटाफट से कमेंट कर दीजिए ये क्यों बनाया गया है इसकी छोटी सी डेटेल में आपको बता देता ह फटाफट से कमेंट कर दीजिए चले फटाफट जल्दी से काफी लोग के आंसर आना स्टार्ट हो गए है तो बिल्कुल काफी लोग के आंसर सही है ये ये रूपी है ध्यान लखना ये क्या है ये रूपी है ये बिल्कुल सही आंसर है ये एनपीसी आई एनपीसी आई मतल इसको एक प्रकार का समाधान मंच है जैसे मैं आपको एक छोटा सा एक्जामपल यहां पर बता देता हूँ कि अभी हाली में लॉकडाउन में नरेंदर बोधी ने सभी के खातों में पानपानचों रुपे डाले थे तो सभी ने निकाले और उसे यूज कर रहा या जैसे भी है ना सबने 500 रुपे तो निकाल लिए बट आप उसे क्या यूज कर रहे हैं कैसे यूज कर रहे हैं वो नहीं पता चलता तो इसके दुआरा इस टेक्नलोजी को जब उन्हों क्या क्या वो एक आपको वाउचर देंगे है ना एक आपको वाउचर देंगे जो आपके मुबाइल टेक्नलोजी पर आएगा और वो आप स्कीन कराकर कोई भी चीज मार्केट से रही आप सिफ गवर्मेंट आउटलेट जो स्टोर्स होती है वहाँ से पर्चेस कर सकते हैं यह एक इलेक्टोनिक या डिजिटल करेंसी है जो स्विफ आपको स्कीन करकर वहाँ पर पे करनी होगी चलिए नेक्स कोश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम यहाँ पर आपके सामने यह रहा है एक स्कूश्चन फटा पर जल्दी से देखिए कि केंद्र ने देश भर में कितने खेलो इंडिया केंद स्थापित करने का निर्ने लिया है तो कितने खोले जा रहे है तो फटा पर नेक्स का कमेंट कर दीजिए जल्दी नेक्स कोश्चन का कमेंट करता दीजिए जो लोग अवी तक लाइप नहीं आए तो प्लीज फड़ा फड़ा लाइप और कमेंट करना स्टार्ट कर दें जल्दी से तो कितने खेलो इंडिया ओपन होने वाले हैं तो खेलो इंडिया है तो खेल मंत्री के दोवारा भी स्टार्ट होगा तो खेल मंत्री कौन है हमारे अनुराग ठाकुर हैं ध्यांसे देख लीजिए और उनके दोवारा बिल्कुल सही काफी लोगों के अंसर आ गए है तो 1000 आउटलेट खोड़ने जा रहे हैं 1000 खेलो इंडिय केंद्र स्थापित करने जा रहे हैं तो बिल्कुल सही आंसर है सभी लोगों का चलिए तो नेक्स कोश्चन की तब बढ़ते हैं नेक्स कोश्चन आपके सामने ये रहा पड़ाफट नेक्स देखिए नेक्स दे आपका किस दिन को हिरोशिमा दिवस के रूप में मनाया जाता है हिरोशिमा डे कब बनाया जाता है तो पड़ाफट नेक्स कोश्चन का आंसर कमेंट कर दीजिए कि हिरोशिमा डे कब बनाते हैं ध्यान रखना हिरोशिमा डे कब बनाया जाता है तो आपको याद होगा कि हिरोशिमा क्या है हिरोशिमा जापान के एक शहर का नाम है जापान के एक शहर का नाम है जहापर अमेरिका यूएस के दुवारा 1945 में परमाडू बंस से हमला किया गया था दो शहर है एक हिरोशिमा और एक नागा साकी हिरोशिमा कब बनाते हैं उसका मुझे फटाफट से कमेंट कर दीजिए जल्दी से तो बिल्कुल सही आंसर आ रहा है काफिलोगों का 6 अगस्त हिरोशिमा डे बनाते हैं है यह बिल्कुल सही है पर अगर यहां पर पूछे नागासाकी तो ध्यां रखना छे अगस्त नागासाकी और नो अगस्त को बनाते हूं गहां था जो जैयरीली डैस है जिसके करण आज भी इन दोनों शह्यरों में काफी अपंग या अपाईच बच्चे पैदा होते हैं तो प्लीज बर्माड़ भूम से दूर रही हैगा चलिए तो नेक्स कोशें कि भड़ते हैं नेक्स कोशन आपके सामने ये रहा अई कि अच्ट कोश्चन है कि से राज से सरकार ने घर-गर स्वास्वा योजना मंक低ला यहां से पढ़ना मंक कनाई येदि मारू तुमंक शुरू की है मकलाई थेदी मारू थुलम थोड़ा सा नाम आपको लगेगा अटपट आया तो थोड़ा अटपटे शेरों के नाम देखने को भी यहां पर ऐसे कहां कहां होते तो नेक्स कोशन की तब जल्दी से फटापट कर दीजे कमेंट और फटापट से शेशन को लाइक करें और शेर करते जाए फटापट जल्दी से चले गुड बानिंग जो अभी आ रहे हैं फटापट जल्दी आ जाईए और नेक्स कोशन कर दीजे घर-घर स्वास्त सेवा दे देने जा रहे है वो एज लिमिट जो रखी गई है वो फिट एक सेके देख लो इदर 45 साल से उपर के जो व्यक्ति हैं जो थोड़ी जिनकी तब ज़्यादा लेवर पर खराब होती है उनको और ऐसे अपाहिज लोगों को जो घर से नहीं निकल पाते हैं किसी दियर बस वो घर में ही रहते हैं तो अगर उस कंडिशन में अगर बात करें तो 45 साल से उपर के लोग और ऐसे एंडिकैप लोग जो यहां पर स्वासेवा नहीं लेने आ पाते केंद्र पर तो उन्हें घर जाकर स्वासेवाइद दी जाएंगी तो वो किस राज के दौरा स्टार्ट किया गय किंगोड़ों कांविट आ गया है सात्वे का सी तामिल नाडू सही आंसर और विड़ा कोश्यन नवर भी लिखतेयों जाएंगे सात्वे का सी है तो डावनद कर आंसर करें से से मुझे यह दिख जाए कि आप कौन से का अंसर दे रहे हैं चले तो नेक्स कोश्चन की तरफ बढ़ते हम यहाँ पर नेक्स कोश्चन आपके सामने यह रहा लेक्स कोश्चन है आपका किस राज के मुख्य मंत्री ने सैक्षडित अधिकारिता कोश्च की घोश्चना की है अब देखो एजुकेशन सिच्छा की बात हो रही है तो हमें यह पता हो रही है कि विच स्टेट ना हाईएस लिट्रेसी रेट इन इंडिया किस राज की लिट् से मैंने आपको हिंट देदी है यहां पर कि विच स्टेट हाईएस लिट्रेसी रेट इन इंडिया तो उसी का अंसर यहां मिल जाएगा सेक्षडिक योगता यारी एजुकेशन की बात हो रही है तो एजुकेशन में नंबर वन पर बारत में कौन सा राज है तो आप यहां स गलकुछ सही है केरला के मुख्यमंत्र के द्वरा स्टार्ट की गई ती जुण ने बच्चों को लेटंट देने वाले है यह तैबलेट देने वाले है जिससे वह घर पर बैट कर अपनी ऑनलाइन एडुकेशन को पढ़ सकते हैं , चले तो नेक्स्क्स्क्स्ट्र की बटते ह खेल रत्न पुरुषकार का नाम बदल कर किस भार्तिये खेल दिगज के सम्मानित किया गया है देख लीजिए बहुत इजी कोश्चन है तो डेफिनिटली आपको बन जाएगा चलिए बटा अभी की बात रही कर रहे हैं अगस्त मंत में जो cm उनकी बात हो रही है तो काफी लोग बोल रहे हैं कि स्टानिस वहां के मुक्य मंत्री है तो बेटा ध्यान रखना यह अगस्त मंत का है तो किस मंत्री के द्वारा लॉंच की गई है वो आपको बताना होता है अगर वो पूछेगा पिर वो दूसरे है और दूसरी लांच करेंगे जो पुराने उन्हें ने वह टॉंच की है तो यह बिटा इसमें डाउट नहीं आना चाहिए आपको चलिए फड़ावट जली से कमेंट करतीजी यहां पर बिलकुर काफी सही आंसर आया सभी का कि राजीव गांधी खेल रत पुरुसकार का नया नाम है ध्यान चन्द यानि मेजर ध्यान चन्द के नाम पर यह रखा गया है ध्यान चन्द खेल रत पुरुसकार रख दिया गया है राजिव गांधी खेल रत पुरुसकार की शुरुवात 1991-1992 में की गई थी यह इसका एयर है 1992 में इसको स्टार्ट किया गया था राजिव गांधी खेल रत पुरुसकार को इसका भी हाली में नाम बदल कर मेजर ध्यान चंद कर दिया गया है और राजिव गांधी खेल रत लग दिया गया है जिने होकी का जादू गर्भी कहा जाता है और 29 अगर्ज को ध्यान रखना 29 अगर्ज को खेल दिवस भी बनाते है यानि मेंज़र ध्यान चंद का जनम दिन भी आता है और 29 अगस को national sports day के रूप में भी मनाया जाता है चले दुबरकुल सही है यह आपका next question की तरफ बढ़ते हैं next question आपका ये रहा पटाफ़ाट next question की तरफ देख लीजिए easy of doing business पहल के तहर निम्लिकित में से किस राज ने अपनी योजनाओं के लिए चार स्कोच पुरुसकार प्राप्त किया है क्यान रख लीजिए easy of doing business easy of doing business रिपोर्ट में किस राज ने चार स्कोच पुरुसकार प्राप्त किये हैं तो फटाफ़ाट जल्दी से कमेंट करके मुझे बता दीजिए 10th का अंसर जल्दी से 10 वे का अंसर राजपूर जी सारे PDF के जो टिक होते हैं उसी की PDF डाली जाती है टेलिग्राम चैनल पर आप चिंता ना करें वैसे ही टेलिग्राम जैसी ये होती है वैसे ही टेलिग्राम पर डाल दी जाती है करके इसमें कोई एडिटिंग नहीं होती है चले तो फटाफट से नेक्स्ट कोशन का मुझे कमेंट करके बता दीजिए जल्दी से जिसका बढ़ने हाता है उसके लिए हैपी बिर्थडे चलो फटाफट जल्दी से ताक्षी कल की पीडियेफ डल चुकी है चैक करें आप एक बार रिफ्रेश कर लें अगर नहीं हो रहा है तो बेटा डेली डल जाती है शाम तक तो यहां टैंट का अंसर मुझे कमेंट करके बता दीजिए काफी लोग के अंसर थोड़े अलग-अलग आ रहे हैं बिटा एक बार और चेक कर लें कल ही डल गई है एक बार मैं भी चेक कर लूँगा अब भी क्लास के बाद आप भी चेक कर लें कि ताक्षी डाल दीए बिटा चले तो पटबड़ जल्दी से बता दीजिए इसका अंसर आएगा आपका वेस्ट बंगौल इजार राइट पश्षिम बंगाल आएगा ध्यान से देख लीजेगा पश्षिम बंगाल बिलकुल सही आंसर इसका चले तो नेक्स कोश्चन की तरफ बढ़ते हैं नेक्स कोश्चन आपका ये रहा किस राज केंद साशित प्रदेश की सरकार ने 2047 तक इससे वैस्षिक शहर बनाने के लिए 2047 तक की पहल की गोश्चना की है ठीके ध्यान रखना कौन सी गवर्मेंट ने अनाउस्मेंट किया है कि वो भारत को 2047 तक वैस्षिक शहर बनाने का प्रयत्न करेंगे या 2047 तक वैस्षिक शहर बना देंगे तो कौन सा राज है या कौन सी यूनेंट टारिटी है हाँ बेटा डाल दिए पीडिए तक्षी ने शायद हो सकता है उसकी मोबाइल में कुछ टेक्निकल इश्यू हो चले तो पटापट बता दीजे जल्दी से जो लोग बेटा लाइफ नहीं आए हैं तो प्लीज बेटा लाइफ आए सेशन को लाइक करें शेर करें और जल्दी मैंने बताया है भारत में 28 स्टेट है और आपकी 8 यूनियन टारिटी है ध्यान से देख लिजिए आपके यहाँ पर 28 स्टेट है और 8 यूनियन टारिटी है तो उनमें से कौन सा 2047 तक अगर वो मुख्य मंतरी रहते हैं तो यह 2047 तक भारत को वैसिक शेहर घोशित कर देंग किया है ध्यान रखना दिल्ली के मुख्य मंतरी है अर्विंद केजरीबाल और वहां के गवर्णर सोरी लेटिन गवर्णर कौने वहां के अनिल बाईजाल चले तो नेक्स कोश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम नेक्स कोश्चन आपके सामने यह रहा नेक्स कोश्चन को फटाफट देख लीजिए कि नीरज चोपड़ा ने किस इस परदा में नीरज चोपड़ा ने किस इस परदा में टोकियो ओलम्पिक में भारत के लिए स्वण पदक दावा किया है यानि स्वण पदक जीता है टोकियो ओलम्पिक में तो फटाफट मुझ किस खेल से हैं या नीरत चोपडा कौन सा खेल खेलते हैं कि नीरत चोपडा का गेम क्या है कुछ भी आप मुझे फटावाट से कमेंट उजा दिए कि आपको क्या लगता इसमें से चाले तो काफिलो क्या आना स्टार्ट हो गए है नीरत चोपडा वाला बिलकुल नीरत चोपडा क्या खेलते हैं जैव्लिंग फ्रू खेलते हैं जैव्लिंग फ्रू खेलते हैं 87.58 ख में ना 87.58 रेंज पर यानि मीटर पर उन्होंने क्या किया था अपने भाले को फेक आथा और भारत के लिए वो गोल्ड लेकर आये थे ख्यान रखना भारत के लिए क्या लेकर आयते वो गोल्ड लेकर आयते और टोकियो ओलम्पिक में भारत की कौनसी रैंक थी आपकी 48 रैंक थी टोकियो ओलम्पिक में जो रैंक थी वो कौनसी रैंक थी 48 नमर की रैंक थी भारत की और भारत ने टोटल मैडल कितने जीते थे टो यानि टोटल साथ मैडल थे भारत के पास ठीक है तो यहां से देख लेना चले आगे बढ़ते हैं नेक्स कोश्चन की तरफ चले तो नेक्स कोश्चन आपके सामने यह रहा लो जो मैंने अभी डिटेल बताई उसी से कोश्चन आ गया अगला वाला सेम कोश्चन है पटाबट ओलंपिक 2020 में होने वाले थे बाट कोविड 19 के बज़े से 2021 में हुए है ठीक है सिफ कोविड 19 के बज़े से हुए है तो हम पार इसको 2020 ही पढ़ेंगे टोक्यो ओलंपिक 2020 ही पढ़ेंगे ठीक है टोक्यो शहर कहा है जापान का शहर है टोक्यो जापान की कैपिटल भी है टो टोकियो ओलम्पिक में तो बिल्कुश सही है यहां पर टोकियो ओलम्पिक में भाती रही थी 48 इस राइट आंसर बिल्कुश सही है सबी लोगों का चलिए तो नेक्स कोश्चन की दर बढ़ते हैं हम यहां पर नेक्स कोश्चन आपके सामने ये रहा किस राज सरकार ने काकोरी शर्यंत का नाम बदल कर काकोरी ट्रेंड एक्शन ध्यान रखना काकोरी जो कांड हुआ था वो किस राज में हुआ है और उसका नाम उस सरकार ने चेंज करकर काकोरी शर्यंत का नाम बदल कर काकोरी ट्रेंड action कर दिया गया है तो वो किस राज में हुआ था ये आपको बताना जिसे गोद्रा कांड गुवा था वह आपका गुजरात में हुआ था ऐसी काकोरी हत्या कांड भी हुआ था तो ये काकोरी चड़यान तुज हुआ था वो काउस्का नाम बदल कर काकोरी train action रख दिया गया है फटाफट मुझे 14 तांसर कमेंट करके बता दीजिए जो बच्चे अभी तक विटा लाइफ नहीं आ है तो फटाफट से लाइफ आ जाए शेशन को लाइक कर दे इतनी धुआधार कर दे कि ये पूरे देश और विदेश तक फैल जाए चले फटाफट जली से कमेंट कर दीज ये चारी चेंज जो रहे हैं उत्तर परदेश में यो जो रहे है तो फॉट्तर प्रदेश के मुख मंत्री योगी आधितनाथ ने इसको चेंज कर दिया है तो नाम बदल दिया गया बिलोको सही है योगी आधितनाथ चले तो नेक्स और बढ़ते हैं मारा 14 का यूपी याच नेक्स कोश्चन आपके सामने ये रहा नेक्स कोश्चन है आपका चले हुरुल ग्लोबल के अनुसार दुनिया की 500 यानि 500 सबसे मुलवान फर्मों की सूची में से कौन सी कंपनी सबसे आगे है देखो यहां पर विदा दू कि यहां पर एक ग्लोबल ग्लोबल के अनुसार दुनिया की रैंक निकाले जाती है तो यहां पर सबसे पहले नंबर की कंपनी कौन सी है तो आपको मुझे फटाफट से कमेंट करके बताना है कि कौन सी कंपनी पहले नंबर पर है तो ठीक है फटाफट से कंपेंट कर दीजिए और आगे मुझे बता दी जल्दी फटाफट मोबाइल तो होगा आपके पास ना इसका जल्दी से कमेंट कर दीजिए यहां पर पहले नंबर पर कॉनसी कंपनी हैं। आफि लोग के आंसर आ श्ञाट हो गए हैं एपल इन्य कुल सही आंसर हैं पहले नंबर पर दूसरे पर माइक्रोसोफ है और तीसरे पर आपकी कंसी है Amazon है दियान दखना यह number भी आदख लो हो सकता वो पहला ना पूछ कर दूसरा या तीसरा भी आपसे पूछ सकता तो पहले number पर Apple है दूसरे number पर Microsoft है और तीसरे number पर आपकी Amazon है Is that clear? तो आगे बढ़ते हैं next question की तरफ तो first, second, third या दखना बेटा कुछ भी पूछ सकता है वो आपसे चले next question आपके सामने ये रहा next question है नागरिक कैंदृ सेवाओं के लिए visitor रूप से कैंदृ क्रत समाधान प्रदान करने के लिए चिस राज के दुआरा in agar mobile application और portal launch किया है बता दीजिए किस राजने इन agar mobile application और portal launch किया है Which states' launch email application और portal फटा-फ़र से मुझे कमेंट कर दीजिए जल्दी से बिल्कुल प्री क्लास लेने वाले लाइक तो कर दो हाँ बेटा हम सुभा 8 वजे से आकर आपके लिए तनी मैनत करते हैं तो प्लीस इतना तो आपके लिए बनता है कि घर पर बैठ कर आप रजाई में बैठ कर पढ़तो रहे हो पर हमारे लिए भी तो कुछ बने तो हमारे लि कुछे कमेंट कर दीजिए तो काफिलों के आंसर आ गए है कि बिलकुल सही है तो यह गुजरात बिलकुल सही आंसर है बिटा जब यह लॉंच हुआ था तब यहाँ पर मुखमंत्री आपके विजे रूपानी थे और अभी जो मुखमंत्री है वह भूपेंदर पटेल है ठी यह चका गलने तो आगे बढते हैं नेक्स कोरिव की तरफ आंचस्टीन आपके सामने यह रहा अगए इत्रहाव मत्मेश्क्राश्टियू demand विस्य क्या था और सबसे पहले यह भी बता देए कि नेश्टराचल यूठ्रेक्श का बनाते राष्टिए आं सॉर्य जो पूछ रहा है वो इंटरनेशनल है तो अंतराश्टी यूवा दिवस कब बनाते हैं तो फटाफट से मुझे कमेंट करके बजा दीजिए कि इंटरनेशनल यू तुडे कब बनाते हैं और उसकी ठीम क्या थी ठीक है तो दोनों में से एक चीज पूछ सकता है या तो आपको थीम पूछेगा या आपको डेस पूछेगा ठीक है तो डेस के पूछे जाने के चांसे ज़्यादा होते हैं तो फटाफट से लाइक आज आज आईए और कमेंट करना स्टार्ट कर दीजिए जल्दी से सत्रा ए का सत्रा का ए बिल्कुल 17 का ए आंसर बिल्कुल सही है काफी बारा अगस्ट 21 आ रहा है रनिंग करते हुए मेरी क्लास देख रहे है बेटा रनिंग भी करते जाओ को कि MP कांस्ट्रीबल में भी दोड़ होने वाली होगी तो डेफिनेटल आप दोड़ दे रहिए पढ़ते रहिए भागते रहिए डेफिनेटल कहीं न कहीं आप बारा अगस्ट को बनाते हैं तो और अगर यह पूछ ले हैं आप से कि नेशनल उन डियक बनाते हैं अगस को बनाते हैं चले थो बनाते हैं आठ आपके सामने यह रहा एक ये बहुत बड़ा धमाका होने वाला है कि ध्यान से देख लीजिए यानि आज ही से ये स्टार्ट होने वाला है 30, 31 और 1 जनवरी को सिर्फ 3 दिन सभी कोर्सेस पर 90% का डिस्काउंट आपको मिलने वाला है तो बेटा जोनों ने अभी जग कोर्स या पर्चेस नहीं किया है जो घर बैठ कर और मेरेट करके पढ़ना चाते है या जिनका भी एक्जाम नहीं है तो इन में से कोई अगर आपको जिस फिल्ड से आप बिलॉंग करते है बैंकिंग फाउंडेशन है, SFC है बैंकिंग में इस साल बहुत सारी ज़्यादा वैकेंसी जाने वाली है निर्मिना सीतर रमन जो मारी फाइनेस मिनिस्टर है उन्होंने एनाॉंस्मेंट किया है कि हम लगबत 45,000 के आसपास एप्रॉक्स 45,000 के आसपास वैकेंसी निकालने वाले है तो फटाफट से देख लीजिए जो भी कोर्स आपको चाहिए तो वो यहां से आप ले सकते हैं चीक है? चले तो नेक्स कोश्चन की तरब बढ़ते हम नेक्स कोश्चन आपके सामने ये रहा तो नेक्स कोश्चन है आपका 21 राज के मुख्यमंत्री ने फैसलेस परिवहन सेवाओं को सुरू किया है पटाफट देख लीजिए फैसलेस परिवहन सेवा किस राज के मुख्यमंत्री के दुवारा लाँच की गई है तो नेक्स कोश्चन का तरमेंट मुझे बता दीजिए जल्दी से पटाफट कमेंट कर दीजिए एतीन का अंसर जल्दी से कमेंट कर दीजिए कि फैसलेस परिवहन सेवा है किस राज के गौरा स्टार्ट की गई है बिड़ा जिनका पहले और बाद में है तो बिलकुल टेंशन ना ले कि पहले मेरा है और बाद में होना चाहिए था तो ये तो सब पेपर आप पढ़ाई इतनी कर लो ना आपको टेंशन ही नहीं होनी चाहिए तो बिलकुल देहली इसा राइट आंसर ये अरविंद केजरी वार ने अनांस्मेंट किया है ठीक है ध्यान लखना अरविंद केजरी वार के द्वार ये श्टार्ट किया गया है तो चलिए फटावट से गंदा गंदा बिक्र से hago pay कन्या जिनकलते वो नदियों में बढ़ा देते तो वो बन्द कर दिए गया तो किस शहर में है तो पटापटril बता दिख्येॹए य hele को आप स् Schuld बारत अभिहान में पूरे भारत में नमबर वन पर लगातार पांच भिवारी आया है और पहला यह जगातार पांच वार फॉस्ट रैंक पर आने वाला पहला शहर बन गया है इंदौर मत्रदीश ठीक है चले तो इसके साथ और भी तादू मैं आपको कि इंदौर में अभी हाली में मत्रदीश की मुक्मंत्री सिवराज सिंग चोहान ने दो नई बड़ी-बड़ी घोशना की ह भबर्वर पुवा चौहाय का नाम ठांट», भी चौहाय कर दिया गया है और पातान पानी रे यूशल Tigers का नाम ठांट्या भी लिए स्टेशन भी कर दिया गया है तो यह याद अकना यह रिलिए स्टेशन भी पूछा जा सकता है चले तो next question की तरब बढ़ते हैं next question आपके स किस संगठन द्वारा health convinced अध्यन का पहल शुरू किया है तो देख लीजिए वह आपसे पूछ रहा है किस organization ने health convinced अध्यन की पहल को शुरू किया यानि health care system खहां से देख लीजिए health care system की बात हो रही है health care system किस संगठन यानि किस organization के द्वारा start किया गया है तो पटापट बता दीजिए टांट्या भी रिविश्टेशन बिल्कुल सही है बेटा चले next question का अंसर मुझे comment कर दीजिए 20 का जल्दी से तो बिल्कुल is a right answer Indian Space Research Organization बिल्कुल सही है 1969 की बात कर रहे हैं यापर तो जहां से देख लेना 1969 में इसकी starting की गई थी और इसका headquarters बैंगलॉर में है ठीक है और के शिवान ध्यान से देख लेना के शिवान इसके chairman है फटाफट जल्दी आजाए ये बेटा live जन्होंने नहीं किया है तो फटाफट से comment कर दीजे और अब हम rapid fire फटाफट जल्दी करने वाले हैं डूरंड कप second की मेजवानी कौन सा शहर करेंगा तो रखना कंसा का संबंद किसे हैे फुटबॉल और जाता यहांसे देखते हैं पिए्प सबसे पुराना क्या क्यों माँता है और दुनिया को यह 30 से pencil है और इस साल 131 30 यांस दिख लेना 130 वा गेम यानि 130 वा इस्वरंट खेला गया है तो 130 ये नमबर भी याद रखना ये एशिया का पहला और विश्व का तीसरा ध्यान रखना एशिया का पहला और विश्व का तीसरा है और इस साल 2020 में 130 यानि 130 वा इस्वरंट खेला गया है ठीके चलो देख लो 130 चले तो ध्यान बिल्कुल सही है तो next question की तरब बढ़ते हैं हम यहाँ पर next question आपके सामने यह रहा भारती नोसिना ने हाल ही में किस देश में आयो जित भाव राश्टिये भाव राश्टिये अप्यास में भाग लिया है तो ज्यान लखना है ना से एक टैसीक इसको सीसेट भुलते है यहां से इसको सीसेट बनी तो 22 व्रकाणसर मुझे Unknown करके बढ़ा दीजिए फटा फट से तो बिल्कुल 22 वे वर आएगा आपका Singapore सेंगापूर है सिंगापूर बिल्कुल सही आंसर है सिंगापूर की capital है सिंगापूर city और currency है doller चले तो next question की तरब बढ़ते हम next question आपके सामने ये रहा लेक्स कोश्चन है आपका उत्पादक्ताओं और सेवां को बढ़ाने के लिए प्रसिक्षण तपस ध्यान रखना तपस की बात हो रही है कि संगठन मंत्राले के द्वारा शुरू किया गया एक ऑनलाइन पोर्टल है तो अभी धारी में तपस के द्वारा कौन सा ऑनलाइन प बोर्टल स्टार्ट किया गया है 22 23 का अंसर मुझे कमेंट कर दीजे फटाफट से बिल्कुल मिनिस्ट्री आफ सोशल जस्ट्रीस एंड इम्पावरमेंट यानि सामाजिक न्याय और अधिकारिता मामले मंताले के द्वारा स्टार्ट किया गया है और इसके जो मंत्री है वह है वीरेंद रुकमार जो टीकमगड मद्ध प्रदेश से बिलॉंग करते हैं चलिए तो नेक्स कोस्चन के दब बढ़ते हैं फटाफट नेक्स कोस्चन आपके सामने यह रहा इज भारत की पहली ड्रॉन Firenostic Lab द्यान अखनार्ण Cornstic Lab और प्रेशं यूजनार्ट यूजना स्टार्ट की गई थी तो फटापट से मुझे साकंन कर दीजी कि भारत की पहली drone forensic lab और research center का उठाटन कहां किया गया है बिटा अभी तक जिनों ने शेशन like नहीं किया तो पटापट जल्दी से आ जाईए चलिए जल्दी से comment कर दीजिए यहां पर तो इसका right answer आएगा आपका 34 का कैरेला इसा right answer कैरेला यानि मंता बेनर जी के राजमिय किया गया है पहली drone forensic lab का उठाटन चलिए तो next question की तरब बढ़ते हम next question आपके सामने यह रहा तो next question है आपका आजादी का अमरत महसब या नगना आजादी का जो 75 वा अमरत महसब मनाया जा रहा है तो इस साल बहुत स scheme policies launch की जा रही है तो महसब में सम्हारों के दोरान भारत में कितने वंदे भारत express train चलाई जाएंगी तो ध्यान से रखना 25 का अंसर जो 75 वी बात हो रही है तो 75 ही इसका अंसर आएगा यह ध्यान रखना 75 ही इसका अंसर आएगा यह याद रखना ठीक है कौन सा आजादी काम मेरा इहाट पॉर्टल किस कंपनी के दोरा कारीगरों को ससक्त बनाने के लिए लॉंच किया गया है तो किस कंपनी ने अभी हाली में मेरा यानि माई इहाट पॉर्टल लॉंच किया है देख लो माई इहाट पॉर्टल किस कंपनी के दोरा यानि किस संगठन के दोरा यानि कि औरनाजेशन के द्वारा स्टार्ट किया गया है जल्दी से मुझे कमेंट कर दीजिए लाइक नहीं किया पिटा आ जाओ जल्दी से चलिए देख लीजिए फटावर्ट माई इहार्ट पोर्टल एज बीन लॉंच वाइविच कंपनी या इंपावर्स देख लीजिए फटावर्ट से 26 का अंसर मुझे कमेंट करके बदा दीजिए 26 का अंसर क्या आएगा तो बिल्कुल सही आंसर आया है HCL Foundation के दोरा स्टार्ट किया गया है और HCL Foundation 1976 में स्टार्ट किया गया था HCL एक कंपनी है जो काफी बड़े लिबल पर लैप्टॉप बनाती है चलिए तो नेक्स कोश्चन किदर बढ़ते हैं नेक्स कोश्चन आपके सामने ये रहा नेक्स कोश्चन है आपका किस राज के मुखमत्री ने 3.5 करोड लोगों के लिए Smart Health Card की घोशना की है तो देख लो Smart Health Card बनाया जा रहा है आपको पता होगा अभी रिसेंटली आयुश्मान कार्ड भी बनाया गया था तो आयुश्मान उडीसा बिजूल सही आंसर आया है उडीसा आंसर इस राइट तो फटाफट जल्दी से आजाए कमेंट करते हुए नेक्स कोश्चन की तरह बढ़ते हैं हम यहाँ पर नेक्स कोश्चन आपके सामने यह रहा चले तो नेक्स कोश्चन है फुटपार्थ इंजिनेरिंग ध्यान रखना फुटपार्थ इंजिनेरिंग और बुद्धी मान परिवहन परनालियों पर सडक परिवहन मंत्राले के साथ कौन सा संस्था सयोग करेगी तो फटाफट बता दीजिए कौन सी सही संस्था सयोग करने वाली है जल्दी से कमेंट कर दीजिए फटाफट से तो 28 का अंसर आएगा काफी लोगों को आंसर नहीं स्टार्ट हो गए बिटा थोड़ा फास करें जल्दी-जल्दी करें कोशन पढ़ते जाएं और आंसर देते जाए 28 का अंसर 28 का अंसर काफी लोगों दे दिया है आयाइटी मदरास बिल्कुल सही है आयाइटी मदरास इसा राइट आंसर बिल्कुल सही है आयाइटी मदरास बिल्कुल सही है चलिए नेक्स कोश्चन के बढ़ते हैं यहाँ पर नेक्स कोश्चन आपके सामने यह रहा तो नेक्स कोश्च नियो क्लेक्शन किस बैंक के दौरा शुरू किया गया एक d-i-y digital पुने भूप्टान मंच है तो किस बैंक ने यह लांच किया है कोटिक महिंद्रा कोटिक महिंद्रा बिल्कु सही आंसर इसका चलिए तो नेक्स कोश्चन बढ़ते हैं नेक्स कोश्चन आपके सामने यह रहा चलिए सद्भावना दिवास भारत में किस भारती नेता की जैनति मनाने के लिए प्रतिवस मनाया जाता है जो इसी कोश्चन है उनको थोड़ा जलदी जलदी करते जाते हैं चलिए तो next question आपके सामने यह रहा निम्लिकित में से कौं सा राज केंद्र शाषीद परदेश में देश का पहला smoking tower यहां रखना कि शराब और गुठका तमाकू छेनी पान अगर कुछ भी खाते है तो वो शहथ के लिए हानिकारग होता है बढ़ किस राज की सरकार ने पहला इसमोग टावर खोला है बहुत उचाई पर जाकर खोला आए ना तो यह कहां से यानि किस राज में स्टार्ट किया गया तो पहला स्मोग टावर कहां पर बनाए थर्टी फर्स का अंसर मुझे कमेंट कर दीजिए यह पता ही है आपको दिली इस आ राइट आंसर यानि अर्विंद केजरी वाल ने इसका घाडन किया था चले नेक्स कोश्चन के दर बढ़ते हैं नेक्स कोश्चन आपके सामने यह रहा चले तो नेक्स कोश्चन देख लिए चलें चंब के क्रिप्तो अपनाने के मामले में भारत की रैंक क्या है क्रिप्ट एक करनसी है बेटा gözud to में भारत को कौन सी रेंक है तो देख लीजिए 32 का अंसर मुझे कमेंट करके बदा दीजिए तो सेकंड राए का फिलो का अंसर बिल्कुल सेकंड इसा राइट अंसर क्रिप्टो में भारत वो सेकंड रैंक पर रखा गया है चलिए तो नेक्स कोशन की तरब बढ़ते हैं नेक्स कोशन इन में से कि से चेत्र को आल ही में सबसे अधिक उचाई वाला हरवल पार्क मिला है काफ सारे उच्षे-चाम हो रहे हैं आपने सुना वका बढ़ा जंडा जंडा यहां मत कर देना कंप्ली्ट एजन 33 का अंसर मुझे कमेंट कर दी जल्दी से तो 33 का अंसर आएगा आपका नेक्स कोश्चन फटा पर चे थैटी थी का अंसर मुझे कमेंट कर दीजे तो बिल्कुल चमोली उत्राखंड में होगा कहां होगा चमोली उत्राखंड में होगा उत्राखंड कैपिटल दहरा दून घ्य जहां दखिए विश्वुजलसप्तादिवस की बात हो रही है, विश्वोजलसप्तादिवस दो अदाल इक्टिस का विशे क्या था आपको यह भी बताना है कि वाटर डे यरी वर्ल्ड वाटरडे कब बनाते हैं ठीक है और National Water Day की बात करें तो वो 14 April को बनाते हैं ठीक है 14 अपरेल को बनाते हैं कि 22 मार्श को वाटर डे और 14 अपरेल को न Maya बनाते हैं यूदा अपरेल को बनाते है बन आपको बताना क्या है 2021 विस्व जलd 15 दिब है कब बनाते हैen तो ऐसो सब्ता बनाते हैं 20 माज़ Oil बनाते है ओधर बनाते हैं रिता दीजिए 34 आगा आपका दीजिए इसने को छोटन सब्ते हैं next question आपके सामने ये रहा next question है 35 सुरक्षित शहर सूचकांग 2021 में किस शहर ने शीर्स इस्थान आसिल किया है सुरक्षित मतलब समझते हैं जहां पर safety feel होती है ठीक है तो safety feel होती है तो ध्यार लखना एक ही शहर हमेशा पहने नमबर पर आता है चरिए पड़ावट जल्दी से comment कर दीजिए और share कर दीजिए जिन्होंने session अभी तक like नहीं किया तो पड़ावट लाइक और share कर देए जल्दी से तो इसका answer मुझे comment करके बदा दीजिए तो इसका answer आएगा आपका copenhagen ध्यान रखना डेन मार्क की राजडानी है copenhagen कान सी राजडानी है डेन मार्क की राजडानी है आपकी copenhagen来 Denmark copenhagen इसकी currency है तो डेन मार्क इससा Right answer एचलिया तो next question के दर बढ़ते हैं यहाँ पर next question à आपके सामने ये रहा चलिए थिस्ट देख लीजिए फटाफट से किस मंत्राले ने किस मंत्राले ने सुजालम नाम से सो दिनों का अभ्यान शुरू किया है किस मंत्राले ने सुजालम नाम से एक अभ्यान शुरू किया है तो किस मंत्राले के दौरा स्टाट किया गया है 36 का मुझे कमेंट कर दीजिए जल दीसे 36 का ministry of जल सक्ती इस राइट आंसर ministry of जल सक्ती इस राइट आंसर और जल सक्ती मिनिस्टर कौन है सिंध से खावत वांके मुख सरी गजेंऑ सिंध से खावत मिनिस्ट्री आफ जलसक्ती के मिनिस्टर राँके मिनिस्टर है या पके मिनिस्ट्री आपके सामने ये रहा चलिए तो next question आपका EASE reforms index award 2021 देख लीजिए EASE 3.0 awards में किस bank को शीर्स इस्थान हासिल किया है तो यानि EASE award किस bank को दिया गया है next question 37 cancer मुझे comment कर दीजिए जल्दी से 37 cancer तो वो simple answer है यह मैंने last class में भी बताया था कि State Bank of India SBI State Bank of India को या award दिया गया है SBI की स्थापना 1955 यानि 1955 में इसकी स्थापना यानि नास्टाजिशन किया गया था इसका पुराना नाम था Imperial Bank of India SBI का पुराना नाम क्या था Imperial Bank of India और SBI का headquarter क्या है Mumbai SBI का headquarter क्या है Mumbai तो next question की बढ़ते हैं हम यह पर next question आपके सामने यह रहा चलें तो next question की बात करते हैं 38 एक हम एक कोशन के देखते हैं stop टीबी पार्टनर्शिप बोड के अध्यक्ष के रूप में कि से निफ्थ किया गया है तीबी पार्टनर्शिप की बात हो रही है तो इसलिए तो टीवी कि बात कर रहे हैं तो टीवी पाता होना अच्छी कि क Qi बनाते हैं बहुत सारे को टीवी डय को बनाते हैं आपका 24 मार्च को बनाते हैं कब बनाते हैं तो और कैश्ग जो हमारे यहां के क्या है कि एक बीमारी वीफिल्ट मैंसुठ होती और स्वासमंत्रों कौन है हमारे आके मनसुख मांदविया तो कोश्चन से ही आंसर बनेगा आपका टीवी एक बीमारी है ठीक है बीमारी स्वासरेटेट होती है और स्वासमंत्री कोन है मनसुख मांध भी आए ओप बनाते हैं 24 मार्च को बनाते हैं चलिए एक कोशन से बहुत सारे कोशन बनने के चांसे होते हैं तो फटाफट नेक्स कोशन बढ़ते हैं 39 का 39 का कोशन है आपका किस राज में वित्न मंत्री निर्मला सीता रमन्जी यानी फाइनेस मिनिस्टर कौन है भारत की हमारी निर्मला सीता रमन्जी हैं ध्यान रखना यह पहली महिला इंडिपेंडेंट पहली महिला हमारी फाइनेस मिनिस्टर है इससे पहले एडिशनल पर हमार फट आंसर दे दीजिए कि माई पेड माई राइट योजना माई पेड माई राइट योजना किस राज में स्टार्ट की गई है 39 का अंसर मुझे कमेंट कर दीजिए माई पेड माई राइट योजना किसके दौरा स्टार्ट की गई है तो वह है आपकी तृपूरा तृपूरा रैट जो है वो नावाड ने start किया है ठीक है नापाड की starting 1982 और नाभाड का headquarter कहा है मुंबई में है नाभाड का headquarter कहा है मुंबई में national bank for agriculture and rule data chega बाड की starting 1982 headquarter मुंबई में है चले तो next question की तक बढ़ते हैं next question और आज का last question आपके सामने ये रहा चले तो next question फटावर्स इसका answer मुझे comment कर दीजिए किस देश ने जन संख्या संकट को रोकने के लिए आपचारिक रूप से तीन बार नीती को मंजूरी देती है तीन बार मतलब अब आप उस देश में अगर हैं तो तीन बच्चे पैदा कर सकते हैं तो आपको पता ही होना चाहिए कि सबसे जादा population किस देश की है तो पता है वो हमारा answer चायना पर चायना में पहले क्या चली थी वन चायल पॉलिसी चली थी कि बच्चा सिरथ एक ही पैदा कर सकते हैं अगर दो वहाँ पर अब जो देखा जा रहा है कि म्रत्यू दर बढ़ती जा रही है और जो जन्म लेने की दर है वो कम होती जा रही है तो उसको बराबर लेके आने के लिए यहाँ पर उन्होंने क्या किया है अब आप 3या पॉलिशी लगो कर दी हैं यहाँ आप 3 बच्चों को पैदा कर सकते हैं तो चाइना इस्यदा राईट आंसर है बिल्कुल चलें तो हम आग़े चलते हैं नेक्स reviewed चाइना is a right answer चाइना आपका answer पर कुछ सही है तो फटा फट से देख लिजे आगे चलते हैं चले तो ये आज के हमारे 40 question complete हो गए है तो आगे देखते हैं आपका ये नया साल का offer फिर से बता दूँ एक बार last वार ये offer है सिर्फ आज कल और परसो 30, 31 और एक दिन के लिए यानि एक ता आपको telegram channel पर मिल जाएगी आप उसकी बिल्कुल चिंता ना करें चले तो next आगे बढ़ते हैं और ये 80 class हम खतम करते हैं कल मिलेंगे सुबह 8 बजे इसी time पर बिल्कुल बने रही है सुबह 8 बजे मैं विवेख सकते ना YouTube channel पर winners के YouTube channel पर आपका बहुत बहुत धन्यवाद कर बेटा प्लीज सेशन को like कर दे, share कर दे, comment कर दे, कोई doubt आए तो मुझसे पूछ ले ठीके और अगर आप कोई भी मुझसे बात करना चाहता है तो please winners के टेली कॉल ये number पर आप मुझसे बात कर सकते हैं ठीके और अभी तर जिन्हों ने session like नहीं किया तो please बेटा session को like कर दे, share कर दे और status पर भी डाल दे, चले तो मिलते हैं कल सुबा 8 बजे 9 माईने के साथ, अब हम July लेके चलेंगे, thank you very much, धन्यवाद. झाल फिर उन्यवाद.